आईए एक क्रिया कलाब करते हैं हमने पहले संपीडन की चर्चा की थी हम अब एक ठोस, द्रव और गैस को संपीड़ित करने का प्रयास करेंगे हम कुछ वस्तुवे लेते हैं ठोस के लिए चौक, द्रव के लिए पानी और गैस के लिए हवा हम इन सब को एक सिरिंज में डालते हैं और संपीड़ित करते हैं क्या आपको पता है सिरिंज क्या होती है? अगर आपने कभी किसी को इंजेक्शन लगते होए देखा होगा तो आप इसको पहचानते होंगे आईए देखते हैं अपनी इंसियार्टी पुस्तक के क्रिया कलाप 1.11 पर जाएं और चर्चा करें जिस सिरिंज के अंदर चौक है उसको दबाने में मुश्किल होती है और चौक संपीड़ित नहीं होती है जिस सिरिंज के अंदर द्रव है उसको दबाने में थोड़ी मुश्किल होती है और द्रव बहुत कम संपीड़ित होता है जिस सिरिंज के अंदर हवा है उसको दबाने में आसानी होती है और ग्यास ठोस और द्रफ पदार्थों की तुलना में ज्यादा संपीडित होती है इसका निश्करश ये है कि ग्यासों का संपीडन सबसे आसान होता है द्रफ बहुती कम संपीडित होते है और ठोस पदार्थों में संपीडन नगर्ने होता है हमने इस क्रिया कलाप से क्या सीखा? हमने सीखा कि गैस ठोस और तरल पदार्थों की तुलना में सबसे आसानी से संपीडित हो जाती है क्या आप इसका कोई और उधारन जानते हैं? क्या आपने कभी रसोई में गैस सिलिंडर देखा है? गैस सिलिंडर के अंदर क्या होता है? एक गैस सिलिंडर में कितनी गैस होती है जिससे हम इतने दिनों तक गैस चला पाते हैं? गैस सिलिंडर में LPG होती है लिक्कुफाइट पेट्रोलियम गैस यानिकी द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस बहुत सारी गास को जब सिलिंडर के अंदर संपीडित किया जाता है तो वह द्रब में बदल जाती है LPG, Liquified Petroleum Gas LPG की ही तरह संपीडित प्राकृतिक गास यानि की CNG यानि की Compressed Natural Gas का इस्तमाल पेट्रोल की जगह वहानों को चलाने में किया जाता है और इसका इस्तमाल इसले किया जाता है क्योंकि इससे production कम होता है